मौतरम अजीजों खुदावन में आप सब की सलामती हो आज हम फिर एक नए एपिसोड के साथ हाजिर हैं मैं और हिना प्रोग्राम बोल गेला अजात है तेरे में और आप सब को खुशामदी कहते हैं आपकी सलामती चाहते हैं और उमीद है कि आप सब खोशोखुरम होंगे औ क्या है तो विवर्स सब्सक्राइब को याद होगा क्योंकि मुझे उमीद है कि जो हमारे लोग कनेक्टिंग प्रोग्रेम्स देखते हैं उनको यह इतम इंतजार होता है कि हम भी आगे क्या बात होगी और जो इंफरमेशन मिल रही है हमें कलाम से वह बहुत ज्यादा जब के होना चाहिए पिछे अपिसोड में भी हम बात कर रहे थे कि सब को पता होना चाहिए लेकिन हम कुछ शुकर गजा रहे है कि बीटी आल ने ये मौका फराम किया है कि हम यहां बैठ कर तो यह बात कर सकते हैं और बात को पहुचा सकते हैं आप तक तो जैसे कि आज का लाओ टापिक हमारा वह है वरकिंग वोमन्स और इस हवाले से अमारे पास बहुत सारे सवाल है आप भी समझते हैं कि बहुत सारे मसायल भी है मिलते हैं और पिर उनके हल वी मौजूद है सशनी कर लिणी होते हैं और आइस्ता है बहुतरी आती रहती है हमारे साथे एक तो नहीं से जोड़ेंगे आपने तीन शोबु जिकर किया था एक तो खेद में जिसमें रूमेश चोहां उसको जिकर थांग और पिर आपने कहा था कि वो कपड़ा बनाते थैं सिप्जिए उसका परपल कलर यहां परपल कलर यह लोग लोग ना तो डाय कर थे उसका कपड़ा बना के क्ला मेना धरी बुद्स करते है तो अज आज मारी सथ में जिनकर नाम है जैसिका लाइन पर अप मर् यावास नून सकते हो अप उनसकते हो ऐए अऑच अच्छ्छ मादर इव ते रही आवाई और अजो है P लोग को प्रोग्राम बोल किलब आजद तेरे में खुश्यामदीद कैते हैं कैसे हो नाम में आप सब को भी जाय मसी जैसे का हम लोग ना आज कल बात कर रहे हैं वरकिंग वोमेंस के हाओ जैसे कि आप जानते हो कि हमारे एशिया में भी और यहां भी बहुत सारी खावातीन ज पाते हैं या इसे मायूब समझते हैं और हम देख रहे हैं कि बाइबल में कौन कौन सी खवातीन है जिनका जिक्र इस तरह से हुआ है कि उनके काम के हवाला जाद दिये गए हैं तो आप क्या समझते हो कि औरत को घर से निकल कर जौब करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए अग सेरे हसाब से अगर वो करे भी तभी कोई मसला नहीं एह और अगर ऑविसले अगर अगर उनके हुझ थारुण है जो काम कर रहे हैं और हुवर्किंग वेल तो अगर नहीं भी तरी तो इसे तो तब ही ठीक है और दिय कोई आपे जैसे बाहर के मुलकों में तो इह तो आँ कि अप्सक्राइब और दो अजरी टुछ झाले चाहिए अज़ने काम करना चाहिए लेकि अजर अप्तो एजिया कंट्रीज में एजिन कंट्रीज में होंपे उर्टें काम कर एंगे आज कल तो मजबूरी हुई भी इसकाम करना ओश्चों कि यह क्योंके अकेले बंदे से पुर बटेस्ट में अच्चे भी संबालना घर भी संबालना पर उस पर एक और जिम्मेडारी के काम भी करना ज़्याम घ्याम जादी यह जाती अग मैं और आखर क्यूप पर डबल ड्यूटी हो जाती है इचान तक मैंने इख रडेख है किया लोगों के साथ वैसे मैं जॉब नहीं करती हूँ झाल कि अपर्डे ही कि अपर्डे ही जो जो है कि अपर गज्राइक टियु आपना फुटी नभार होते हैं कि हम पर गार के भीवी ने खाना है उसी ने सारा करना उसी ने घर भी समवाद है ने टीन रखना है नहीं है तो तब भी बाते हैं काम का गुस्टाबर अगर वो कर रही है तो अपने हजबन को ही उसमें हेल्प कर रही है विकॉस शीजा है यह बात सुनी है और हम इसका जिक्र भी कर चुके आपने पहले अपीसोर्ट में के औरत को जो है वो मददकार की हैसी एंदी तातक पेगे बिल्कुर और वो मददकार उसको ठहराया वे उ को संभालने के लिए extra finances की जरुवत पढ रही है तो definitely वो कर सकती है और husband नहीं माइन तरह तो there should be no problem और वैसे भी आज कल तो 21st century है तो इसमें तो अपने जहनों को भी हम बड़ा कर ले तो अच्छा है इसमें एकुलिजम का वो ना करे हम तो वो बेतर है जो डुटी समझ के जैसे हम कर रहे एक दूसरों की मदद कर दे की वरे से तीके बड़े तो अगर हम अगर औरते हम आप यह वो तो I think that's a bit wrong कि जब हम जब उनकी मेंटालिटी अगर वो ऐसा करना चाह रहे हैं बिलकुल इसमें कोई शक नहीं है यह बिलकुल ठीक बात कही है आपने लेकिन को कबूल कर देना गलत बात है और इसको इसको कबूल करना जो है वो तोड़ा मुश्किल है क्यूंके क्यूंके हम सारी बाते वही करेंगे जो मतब अवारतों के हाग में हो नहीं जहां पर वो गलत है तो हमें जरूर पॉंट ओट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए और बेश्किसमें बहुत बहुत बात है कि आप इस तरह से करें क्यूंके यह जिम्मेदारी आपको असल में बिल्कुल एसे है यह सर्ट डेशनीट्ली में तो यह कोओंगी के अ अपक एपने जेनों को हमने को लियना चे यह कुढ़तों के जिब हम बाकी कामों में कहते है कि आदनी का यह जोब है तो ऑरत का यह है तो उसमें मर्जी है तो इफरेंस रखना है मर्जी है तो और वह हु I think there is no problem, I agree with that, I agree with that, if you have a job where there is a job and there is no problem with your husband. I will go with that, if you can do it in the Bible, there are many people who have spent a house and outside the tent making. There are so many examples in the Bible. Today, we are going to talk about them. In the previous program, we have talked about some people from the Bible, which were workers. And today, we are going to talk about them. And we want those who don't listen to you, they must listen to them. We are going to talk about them. But I have a question about them. The people of color, the work of women, they have to grow. But respect is less. And respect is less. The respect is less. Where they work, what is the difference between them? What is the difference between them? That's the difference between them. That's the difference between them and their mentality. Because if your house has a different mentality, then the outside of the environment, they will raise their fingers. They will raise their fingers. They will raise their fingers. So, either you are looking at the world, or you are looking at yourself. What is the difference between them? How are the difference between them and their fingers? How does your fingers raise their fingers? The fingers raise their fingers is not 낮ated. This is a very big problem. It is a big problem for the person. It is a big problem of the person who is a human being. Because there are people who are people who love the law and people. So, people and people have the difference between them and their faith. And people and their знать. This is the difference between them and their faith. यह प्रवस्ट प्रवस्ट नहीं यह तर दिफरंस और इसमें यह दो डोग डूपरी के लोग है बैसकली दुनिया में तो लिए उठाणी बंधी ओंगी तो इसलिए हम अपने आपको अगर हम जिफरेंट का समझ रहे हैं और इजटार काम कर रहे हैं लोग बाहे जोगते हैं है तो इसके मिन ऐसे जैसे आप से बात कर दूहे खोए कि समने तो साथ है तो होता है कि कभी कभी इसी घराने में ऐसा भी होता है कि और ओरत को जी काम करने की इजाज़त नहीं है हम जी और तो से काम नहीं करवाते और जहां देखा कि मुझे पैसे की जरूरत है तो बोला के चल कोई बात निए थोड़े दिनों के लिए कर ले तो कोई बात निए भी बिल्कुल ना इनसाफी है कि वह रुच्छ नहीं पूल दिए ना आगमे बो और तो कुछ नहीं समझते ह और ज्यादा तर उन लोगों उन खराने में आपको हमेशा मिलेगा कि आदमी ने और पर जरूर हाथ उठाया होगा बलकुल और फिर यह भी होता है कि अच्छा काम तो करती नहीं कुछ अपने घरवालों से कुछ मांग के ले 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 या कुछ घर का मुझे तंगी है तो कुछ कैसे मतcejए आप अन्वो कहीं लेति है और बाकिस च्ट्वरैस्टवे और वेशा होता है और क्या क्या नहीं टियाता है यह झाल के औरॉत अजया में अश्मिक वासा अश्मिलाब न हुझे न मांने वासे नेन है थैंतश है उर्क जो जिसका झिसम खुदाने बनाया के, लीज पताति न हनोग अच्छा अपने पैट में ईसके और झीयोड जा हा ब्रित Ale माते अगर ते कर दो कुछ नही आहून। आज हुए क्योओ नहीं से Ale असको झाखती है तो कोर दो प्रक्रिश नहीं हमारा जो म मर्द है जो हमारा टार वर्मार Heimom no matter what यह बाकि उसका सरवरा खुदावन है तो यानि कि अगर हम औरतें खुदावन को अपना कहलें कि अपना हजबिन मानती हैं, तो आओमाटिकली हमारे जो दुनिया में जो हजबिन्ट हैं वो ऐटमाटिकली हमारा साथ देने लग जाएंगे, ताइम लगता है प्रोसेस लगता है लेकिन यह हमें जरूरी है कि हम औरते हैं बेसिकली अपने माइन सेट को जैसे हमारा एजिन कम्यूनिटी है कि हमें नीचे ही किया जाते है हमारी बेस्टी होती है जगा जगा पे हमारी हीबत नामी होती हम जो मर्जी कर ले हमारे साथ ही ब आपकालना भी कैसा है लेकिन जैसे का आपसे we are much more powerful than men बिल्कुल इसमें कोई शेक नहीं है लेकिन मैं यह बात जरूर करना चाहूंगी कि कोई भी शख्स यह कोई भी और दो कोई भी खातून जो जो है वो अपनी रिस्पेक्ट अगर करवा सकता है तो खुद करवा सकता है कोई ना रिस्पेक्ट देता है ना देगा अपनी रिस्पेक्ट खुद कैसे करवानी है अगर आपको ये पता है तो फिर आप काम्याब हो और एक औरत के लिए ये बहुत ही जरूरी है कि वह अपने रख रखाओ को अपने किरदार को अपनी बातों को इस तरह से करें कि उसकी respect जो है। वो बनी रहें और लोग उसकी respect करें चाहिए ऑफ किसी भी शॉबे पे काम कर रहे और रिसक्त जो है यह यह ऐसी चीज नहीं जब खिश्ट करने अप करन की पड़ते हैं और मैं कहूं को नहीं तो कोई निए आप में खुद ये अबिलिटी होनी चाहिए के लोग आपकी रिस्पेक्ट और उसके लिए थोड़ा साथ जुकना पड़ता है कुर्बानिया देनी पड़ती है थोड़ा सा खामोश रहना पड़ता है एहसास दिलाना पुछ जरूरी है लेकिन चीख कर नहीं न दूसरी औरत का एसास कर सकती है या इवन फैमिली लाइफ के बारे में जो कुछ भी हो रहा हुँ निच या जो भी लड़ाई चगरे हो ते एक और ज्यादा अच्छ समझ सकती उसको मिनस्बत हजबंस के समझ भी सकते और संभाल भी सकती है बलकुल जैसे का बहुँ अच्छ सकती है जैसे खुड़ावन ने कहा है कि होली स्पिरिट आपके साथ रहेगा हमेशा रहेगा ही विल बी यो कंफ़टर ही इस यो गाइड ही विल बी विद यू टीच यू और यह वो सार तो यह सारी खुवियां कर देखाए तो एक और अवरत में भी पाई जाती है जैसे का बहुत अच्या लगा बात करके यह साथ है अपके साथ हुँ आपके साथ हुआ जैसे का बहुत अच्छा बोलती है लेकिन आप ब्रेक के बात जी नाजरीन वेलकम बैक और जैसे के हम बात कर रहे हैं आज कल वरकिंग वर्मेंस के हवाले से और हिना ने पिछरे एपिसोड में तीन खवातीन का जिक्र किया था तीन शूबों का जिक्र किया था एक तो खेत में काम करने वादी खवातीन थी फिर एक जो है वो कपड़ा बुनती थी और एक कोन से थी एक जो खेतों में काम करती थी और एक कमपने कपड़ा बुनने वाले की बात की थी और एक प्रोबर्ब्स में उसका जिकर था ना कि जो रूथ वो भी खेतों में काम करती तो और किस किस शो बे में बाइबल में हमें लुट है कि इसमें इस में बात करूंगी लेकिन वो जैसे कि जैसगा भी भी गारी थी कि हसबने की हुआड़ी होती है और यह सब अअधों पुराना जो हमारा पुराना हितामा है उसमें जिस मौशरे का हम जिकर पढ़ते हैं उनके मौशरे में भी कुछ ऐसा ही दिवाज था और आम तोर पे हमारे जहनों में यह कॉंसेप्ट है कि शाहिद वो जो औरतें थी वो घरों तक मेह दूद थी उनके उपर कोई ऐसी जिमेदारिया न यह दो रहा है इस तरह से क्लासिस बनी है उस वक्त भी क्लास थी और जो घरों में रहने वाली और हजबंड्स के की सुन के चलने वाली या खवातीन है जो के प्रफेशन के लिए नहीं थी बश के बस यह जैसे बादशाहों की बीवियां हो गई और इस तरह से राजों की व क्लास थी जो के सिर्फ त्यार शेयर होना और अंदर रहना है और उनके साथ साथ चलते रहना बस लेकिन जो मिडल क्लास थी हमारे जैसे वो उस वक्त भी काम करती थी और उन्हीं के बारे में हम यह अभी जिकर पढ़ भी रहे हैं जैसे के खुरूच की किताब है ना एक्ज जो हैं वो खास तोर पे इसके लिए मुख्डिस थी इसी तरह से पुराने अहद नामे में तक्वीन की किताब में भी और खरूच की किताब में भी उन खवातीन का जिकर है जो ऐस शेफर्ड्स काम करती थी चरवाहे के के तौर पे यहनी के भेड़ बक्रियां चराती थी उ इसके 29 बाप और उसकी नवी आयत में है जिसमें लड़की का नाम है राखल वो अपने बाप की बेरे चराती थी और इसी तरह से जो खुरूच है उसके दूसरे बाप की 16 वी आयत में जिकर है साथ बेटियां थी मिदियान की तो वो पानी जब लेने के लिए आई तो वहां बाप का जो फ्लॉक था यानी के जून का कुआ था नहीं फ्लॉक बेड़ों का जो वो सारा अचे ज़ता वो उसकी रख्वाली का रही थी और उसके लिए वो पानी बढ़ने आई थी तो ये हींट्स हैं बाइबल की आयात में जिन से में पता चलता है के देवर एक्शली प पर काम कर रही थी उस वक्त और इसी तरह से टेंट भी तो बनाते थे न हांजी वो थी अकीला और प्रसीला ये दोनों मियां बीवी थे और ये पॉलूस रसूल के साथ मिल के टेंट्पेकिंग का काम कर देए क्योंके पुलूस रसूल भी बेसिकली टेंट मेकर था हम और ब बात सारी जगों पे यामाल की किताब में अफना भुरोसा जाहर किया और उसमें उसने जिकर किया है कि ये बेशक वो ऊरत आप शाय देए को ये जाहर करना पड़ता था कि लोग पालुस रसूल की बात मानते थे तो उसने खुद का कि भी इस की बात सुने उनका उनका उनक आपिजिते हैं वह तो और है उसकी बात चोड़ो मर्दों वाली बात कर हम जी एक जुबान कर जब कि कई दफा मर्दों से ज्यादा पकी जुबान उती है और तों की मर्दों से ज्यादा नॉलिज होता है आप अजिए जादा आप लेकिन फिर प्र वैसे कबूल अभी तक नह आप उर्टों कर प्रोग्रम करती है वह दोनों तो मल्दब यह वली बात आती है न तो दुख होता है यह सोच के के और तैया मर्द जहन दोनों के पास है पिर इसके बाद एक यही मजवी लिहास एक बहुत बड़ी किदमत आपको पते इबादत का की डेकुरेशन इबादत का का तकद्स काईम करने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है और अभी भी कैतलिक लिस्या में जैसे सिस्टर्स होती है इसी तरह तरह तमाम क्लिस्याओं में जो खवातीन हैं वह साथ देती हैं बकाईदा और का कपड़ा बनाने के लिए उस पर डेकुलेशन या उरत भास ता वही ब्लु पर जडल और ये सका लंड है नगी उसके कलर्स है वहां पर तो ये काम जो हैं ये औरते किया करती ये वही उसके लिए जो सूत ओता हिस आसोध बनाना ब्ला होता है उस्तियारी से लेके दाय कर के स्टिच करने तक यह सारा काम औरते किया करती थी इसी तरह से आमाल की किताब में अठारा बाब उसके तीसरे आयत में है वहां पर यह टेंट मेकर्स का भी हमने पहले भी भी हमने देखा है कि जो खावतिन ऐसे घर पे हैं उनके साथ कुछ अन्हों नी हो जाती है वादब कि जिसका वह उनको अन्दाजा नी होता अचानक से कुछ आ पढ़ती है उन पर तो फिर वो सलाई मशीन लेकर बैठ जाती है कप्रे सीना शुरू कर देती है उससे कुछ अनिंग करती है अपने बच्चों को पालती है बड़ा बड़ा अरसे से देख रहा है कि और कोई हुनर नी आता तो है कि हाँ औरतों को जादा बेहतर पता है यह उनका शुरूबा है इस पारे में भी पहला सेम्विल उसकी आर्ट पाप उसकी तेरवी आयत में हमें जिकर मिलता है जहां पर लिखा है कि विल टेक यूर डॉर्टर्स फॉर पर फ्यूम्स एंड कोक्स एंड बेकर्स यह जो इ कर पढ़ते हैं के बादचा ने हुकम दिया के तुमाम पैलोटों को अकर वो लड़का है तो से मार तो तो यह कम किसको दिया गया था वो देवर लाइक नर्स ना दाहियां थी इस वाले से वो बेडिकल के उसमें शुबे में काम कर रही थी तो यह भी प्रूफ है कि हाँ व दबूरा के बरे में पुड़ते हैं बिल्कुल जो के बहुत नभिया थी और काजी भी थी तो यह सवाले से ओरतें काम करती रही हैं बेशमार यहां तक के सिवल इंजिनियर अभी तो पढ़ लिख के बन जाते हैं सिवल इंजिनियर पहला करंतियों साथबाब 24 आएथ में एक लड़की है उसका नाम है शिरा इंगलिश में कुछ शिरा बनता है शायद दूमें कूछ और लिखा हो और वो मतलब बिल्डिंग बनाने में हल्प करती होती थी उस वक्त की जो कंस्ट्रक्शन थी उसमें उसका पार्टिस्पेशन नजर आता है तो हम कैसे कह सकते हैं कि कि अब आने पहले और्तों को पीछे रखा या वो जिरफ घरों में रहती थी कुछ अब प्रैक्टिकली को काम नहीं करती अब और अब और तो पतानी क्या हो गया है और इस तरह से बस वो लाइक आफ नॉलिज ही है कि हमें पता नहीं हो तो हम क्यों कि बाइबल को वैसे करते जाते हैं हैं जी अगर आम ज़्यादा स्चाहँ को पड़ें तो पिर हमें वो बात था पता चल सकती हैं जो के ज्यादतर पता नहीं होती हमारे प्रोग्राम का मक्सede है कि हम आपको और और पार युद्Le कि चिंदयाय नोटी नेदे देना और हम धदकार भी रहना है और ये बड़ी इंपॉर्टन नेपे बहुत सारे मुसायल भी है तो भी खोश कैसे रहना है ये अगर अगर तो वो सिर्फ और सिर्फ खुदाम का क्लाम है क्योंकि वह हमें तसली देता है कि खुदामन तसली का सरच्छमा है तो बहुत अच्छी गुफदगू रही और है हाँ जी बेशिमार प्रोफेशन में उनका जिकर है अगर हमार पास अभी टाइम है तो कुछ हलका सा जिकर हम कर सकते हैं और ना एक मिनट है और तो थोड़ा सा जिकर हो सकता है और यह जो मुझे बड़ा इंट्रस्टिंग लगा क्यूंकि हमारे जो पंजाब का कल्चर है उसम मैं जानती हूं कि मैंने ये बात सुनी वी अपनी बड़ी माओं से के पहले वक्तों में भी अगर कोई मर जाता था तो उसके लिए रोना जो है ना ये से बड़ा वो समझते थे के चीखना चलाना और इस तरह से तो वो पराने वक्तों के ये जिकर में ये जरमाया में है उस करने का इसमें कोई शक नहीं है पता है आज भी इस बात का इकरार होता है कि कहते हैं हमारी तो बेटी नहीं है हमें कौन रोएगा हम जी क्योंके बेटे नहीं रोते हैं बेटिया ही रोती है और क्यों रोती हैं अगर हम इस बात पर गोर करें क्यों कि वह बहुत हसास होती है और इस पारे में यह कहते हैं कि वह प्रोफेशनल मोर्नर्स थी यानि कि देवर टू पीपेड फॉर इस जॉब जितना अच्छा वह रोएंगी जितना अच्छा दुसरे लोगों तक वह दुख का मोहौल क्रियेट करके कनवे करेंगी उस हिसाब से पर वह उनको पेमेंट करते ताके हमारी मेहनत रंग लाए रात बहुत हो चुकी है लेकिन अबी तक हम रिकॉर्डिंग में बैठे में हैं ताके वो बात जो खुदावन चाहता है कि हमारे वसीले से आप तक पहुंचे वो जरूर हम पहुंचा सके इस वक्त मैं और हिना इस एपिसोड में आपसे इजा झाल